नमस्कार, आज इस वीडियो में हम कक्षा बारहवीं की पुस्तक Abhivyakti और Madhyam के पाठ Diary Likhne ki Kala के बारे में पढ़ेंगे। और पाठ की ओर बढ़ने से पहले मैं यही कहूँगी, Abhivyakti और Madhyam के सभी वीडियोस को देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। और पाठ की समाप्ति के पश्चात हम प्रश्नोत्तरों की भी चर्चा करेंगे। और जो पाठ है अत्यंत ही सरल है, इसमें डायरी शैली के बारे में बात की गई है। और वीडियो को शुरू करने से पहले यही कहूँगी, चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, comment व शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जो ये पाठ है इसके Question Answer की पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके इसे डाउनलोड करके अपने पास संभाल कर रख सकते हैं। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के इस पाठ की ओर बढ़ते हैं। और ये जो पाठ है डायरी लिखने की जो कला है, इस पाठ में हम पढ़ेंगे कि क्या है डायरी, इतिहास के आईने में डायरी, डायरी लेखन और हम, डायरी लेखन और स्मृतियाँ और कुछ विचार बिंदु। तो मैंने जो कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, एक तो सबसे पहले तो ये पाठ जो है बहुत ही छोटा है, बहुत बड़ा नहीं है, दो तीन पेजेस ही हैं। आपने देखा होगा Abhivyakti और Madhyam के जो अन्य पाठ है पत्रकारिता वगैरह वाले, वो काफ़ी लेंथी हैं, तो वहाँ आपको नोट्स की ज़रूरत है। साथ ही साथ मैं हमेशा से कहती रही हूँ, आपको जो वीडियो में पढ़ाया जा रहा है उसके अलावा भी आप अपना एक्स्ट्रा थ्रू आउट भी कीजिए, बुक भी ज़रूर पढ़िए। ये नहीं आप किसी की, चाहे मेरे अलावा किसी की भी वीडियो देखते हैं और उन्हीं पे डिपेंड हो जाएं। तो सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। और इसमें मैं कुछ हाइलाइट्स हैं उनके बारे में आपको बता दूं कि मोटे गत्ते की जिल्द वाली उस नोटबुक से आप सभी परिचित होंगे। सबसे पहले तो हम डायरी शैली के बारे में जानते ही हैं। डायरी होता है हमारा जो भी डेली रूटीन होता है। आज के टाइम में तो बहुत कम लोगों की आदत होगी, कोई हो सकता है इंटरनेट पे कुछ अपना अलग से व्लॉग बनाता हो, जैसे व्लॉग वगैरह भी आजकल चलते हैं, कुछ भी रूटीन हो रहा है, कुछ भी कर रहे हैं हम, वो पब्लिकली शेयर कर रहे हैं। लेकिन डायरी, डायरी लिखने की कला एक ऐसी कला है जो हम एक प्राइवेट हमारे डॉक्यूमेंट है वो, जिसको हम जो भी पूरे दिन में घटित होता है या जो भी हमारे साथ हुआ है या हमने जो भी समय बिताया उसको अपने तक, उसको याद के तौर पर अपने पास संभाल कर रखना। तो उसी डायरी शैली की आज हम बात करेंगे कि मोटे गत्ते की जिल्द वाली उस नोटबुक से आप सभी परिचित होंगे जिसके पन्नों पे साल के तीन सौ पैंसठ दिनों की तिथियां क्रम से सजी होती हैं। आप डायरीज के बारे में जानते हैं और हर तिथि के साथ एक या आधे पृष्ठ की खाली जगह छोड़ी जाती है। यह खाली जगह उस तिथि विशेष के साथ संबंध सूचनाओं या निजी बातों को दर्ज करने के लिए होती है। डायरी आप सभी लोग देखते हैं, उसमें डेट्स होती है, उसमें डेज मेंशन होते हैं, साथ ही साथ एक्स्ट्रा पेजेस होते हैं। तो ये डायरी यही होती है कि जो लोग डेट वाइज डायरी लिखने के शौकीन हैं या जो लिखते हैं उनके लिए ये कॉलम छोड़े जाते हैं, जगह छोड़ी जाती है। आगे हम बढ़ते हैं। डायरी किसे कहा जाता है? तो दिन भर आप जिन घटनाओं, गतिविधियों और विचारों से गुजरते हैं, जो आपके साथ घटित हुए, ये पब्लिकली नहीं है, जो आपके साथ हुआ, उन्हें डायरी के पृष्ठों पर शब्दबद्ध करना ही डायरी लेखन है। यानी जो भी आपके साथ हुआ, जो भी घटना हुई, इंसिडेंट हुआ, जो भी आपके व्यूज़ हैं, उन्हें शब्दों में पिरोना ही डायरी कहलाता है। यह लेखन मूलतः आपके अपने उपयोग एवं उपभोग के लिए होता है और ये जो है ये आपके लिए ही है। हालांकि यह भी सच है कि पिछले कुछ दशकों में ऐसा लेखन एक विधा के रूप में पाठक समाज के बीच खासा लोकप्रिय हो चला है। देखिए, डायरी जो है पर्सनल डायरी होती है, आप अपने बारे में लिखते हो, आप नहीं चाहते आपकी डायरी के बारे में कोई जाने, आपके विचारों को, आपके साथ हुए इंसिडेंट्स को। लेकिन आजकल कुछ समय से हम देखते आ रहे हैं कि कुछ जो रचनाकार वगैरह हैं उनकी रचनाओं को साहित्य के तौर पर, उनकी डायरियों को साहित्य की, जैसे आपने एक पढ़ी भी सुनी भी होगी एक साहित्यिकी की डायरी, ठीक है, तो ये भी एक डायरी है, ठीक है, तो उनको पब्लिकली कर दिया जाता है। पिछली सदी की सर्वाधिक पढ़ी गई पुस्तकों में से एक है एनी फ्रैंक नामक एक किशोरी की पुस्तक का छपी हुई डायरी, जो उसने 1942-44 के दरमियान नाजी अत्याचार के बीच एम्स्टर्डम में छुपकर रहते हुए लिखी थी। यानी जो एनी फ्रैंक नामक एक जो कन्या थी उसकी डायरी सबसे डायरी जगत में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। और जो एम्स्टर्डम में जो भी नाजी अत्याचार वगैरह हुआ, जो भी शोषण हुआ, उन सभी का लेखा जोखा उस डायरी के माध्यम से हमें मालूम होता है। यह डायरी जब प्रकाशित हुई तो उसे एक ऐतिहासिक दस्तावेज के साथ साथ एक साहित्यिक कृति के रूप में भी महत्वपूर्ण माना गया। ये साहित्यिक दस्तावेज है, ठीक है, जो हो सकता है हमें उस समय की लोगों ने, उस शहर के लोगों ने उस इंसिडेंट को छुपाया हो बाकी देशों से, तो ये लड़की की जो कहानी जब पब्लिकली हुई तो हमें पता चला कि एक्चुअल में क्या घटित हुआ था। और यह तो एक महज उदाहरण है, इस तरह की चर्चा में आने वाली कई समान धर्माकृतियाँ रही हैं। हिंदी में भी पिछले कुछ दशकों में कई बड़े रचनाकारों की डायरियाँ हैं, जैसे मोहन राकेश की डायरी, रामचंद्र शाह की डायरी आदि भी किताब की शक्ल में छप चुकी हैं, जिन्हें उनकी निजी ज़िंदगी तथा उनके दौर में झांकने के एक नायाब निमंत्रण के तौर पर बड़े चाव से पढ़ा गया। यानी ये उनकी पर्सनल डायरीज हैं, लेकिन उनके बाद इनको छापा गया। 19वीं सदी के पाँचवें दशक में हिंदी के महान कवि और विचारक गजानन माधव मुक्तिबोध ने एक साहित्यिक की डायरी लिखकर साहित्य समस्याओं से संबंधित अपनी उधेड़ बुन को उपयोगी पाठ बनाने का एक अद्भुत प्रयोग किया। जैसा कि मैं अभी चर्चा कर रही थी कि डायरी के माध्यम से जो एक गजानन माधव मुक्तिबोध की जो रचना है वो भी हमारे सामने आ चुकी है। आगे हम जानेंगे कि जो डायरी है एक साहित्यिक विधा नहीं है, भले ही वह किसी किसी और साहित्यिक विधा की कृति को अपना रूप उधार दे दे। मसलन निबंध, कहानी, उपन्यास डायरी की शक्ल में लिखे जा सकते हैं, लेकिन वह डायरी का सिर्फ रूप होगा।
एज it is diary नहीं लिखी जाएगी, उसका एक सांचे को प्रकट किया जाएगा कि उसके अंदर किसी के क्या विचार है, किसी के क्या इंसिडेंट है, क्या गतिविधियां हैं। और अंतर्वस्तु के लिहाज से उसे डायरी नहीं कहा जा सकता। और फिर आगे प्रश्न उठता है कि सच में आखिर डायरी है क्या? तो हम कह सकते हैं कि वह नितांत कि डायरी किसे कहा जाता है, तो डायरी की परिभाषा सही अर्थों में है कि एक नितांत निजी स्तर पर घटित घटनाओं, निजी स्तर पर किसी की पर्सनल लाइफ से रिलेटेड घटनाओं और तत्संबंधी बौद्धिक भावात्मक प्रतिक्रियाओं का लेखा जोखा है। इन्हें हम किसी और के लिए नहीं, स्वयं अपने लिए शब्दबद्ध करते हैं। ये हम किसी और के लिए नहीं लिखते, हम अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए, अपने आप को संतुष्ट करने के लिए, हमें शौक है या हम अपनी स्मृतियों के तौर पर उसको संजो कर रखना चाहते हैं, तो ये हमारे लिए ऐसा अवश्य हो सकता है कि किसी समय उनकी सामाजिक सांस्कृतिक उपयोगिता का कोई पहलू, जैसे कि हमने एनी फ्रैंक है, जो एनी फ्रैंक है उनका इंसिडेंट यहाँ पर हमने देखा था कि जिस तरीके से अभी तक ये था कि वो एक उनकी पर्सनल डायरी थी, लेकिन उनके मरने के बाद उनकी डायरी को जब पब्लिक किया गया तो वहाँ पता चला कि किस तरीके के चीज़ों को उन्होंने महसूस किया। और यहाँ पे आप पिक्चर देख रहे होंगे, ये एनी फ्रैंक की पिक्चर इमेज यहाँ है। और आगे हम देखते हैं कि हाइलाइट्स को देखेंगे जो एनी फ्रैंक थी, यहाँ पे पूरे एनी फ्रैंक की इंसिडेंट को हम देखेंगे एक बार। एनी फ्रैंक उन्नीस सौ उनतीस पैंतालीस जर्मनी में पैदा हुई, ये यहूदी लड़की थी। जर्मनी में जब नाजियों की सत्ता कायम हुई और यहूदियों पर अत्याचार शुरू हुए तो वह परिवार समेत एम्स्टर्डम चली गई। फिर नीदरलैंड पर भी नाजियों का कब्जा हुआ और यहूदियों पर अत्याचार का दौर वहाँ भी शुरू हो गया। ऐसी स्थिति में जुलाई 1942 में उसका परिवार एक दफ्तर के गुप्त कमरे में छिपकर रहने लगा, जहां दो साल बिताने के बाद वह नाजियों की पकड़ में आ गए और उन्हें यातना कैंप में पहुंचा दिया गया। यानी ये सारी चीज़ें एनी फ्रैंक ने अपनी डायरी में लिखी है। यहाँ फरवरी या मार्च 1945 में एनी फ्रैंक की मृत्यु हो गई। यही नहीं, उसके पिता को छोड़कर परिवार का कोई प्राणी जीवित नहीं बचा। द्वितीय महायुद्ध समाप्त होने पर उसके पिता वापस एम्स्टर्डम पहुंचे। वहां उन्होंने एनी की डायरी की तलाश की और संयोग से सफल रहे। ये डायरी एनी को उसके तेरहवें जन्मदिन पर मिली और जून 1942 से अगस्त 1944 तक वह उसमें अपनी खास खास बातें और नाजी आतंक के अनुभवों को लिखती रही थी। यानी ये उसकी पर्सनल डायरी थी जिसको वो महसूस करती थी, जो वो देखती थी, जो घटित होता था वो लिखती रहती थी। लेकिन उसकी मृत्यु के बाद उसके पिता ने उसको एनी फ्रैंक की डायरी इतिहास के उस भयावह दौर का एक अप्रतिम दस्तावेज है। उन्होंने उसे प्रकाशित करवाने की दौड़ धूप शुरू की। उन्नीस सौ सैंतालीस में मूलतः डच में लिखी गई ये डायरी अंग्रेजी में the diary of a young girl के नाम से प्रकाशित हुई।
यह बीसवीं सदी की सर्वाधिक पढ़ी गई पुस्तकों में से एक है। कई जगह इसे पाठ्यक्रम में भी, सिलेबस में भी रखा गया है। इल्या इहरनबुर्ग ने एक वाक्य में इस पुस्तक की सबसे बड़ी विशेषता को रेखांकित किया है। यह साठ लाख लोगों की तरफ से बोलने वाली एक आवाज़ है, एक ऐसी आवाज़ जो किसी संत या कवि की नहीं बल्कि एक साधारण लड़की की है। यानी जिन लोगों के साथ अत्याचार हुआ उस सभी चीज़ों को एनी ने लिखा और ये उन लोगों की आवाज़ बनकर उभरी। आगे हम बढ़ते हैं कि शुद्ध लेख के स्तर पर देखें, डायरी के बारे में बात की जा रही है तो वह अपना ही अंतरंग साक्षात्कार है। शुद्ध लेख के स्तर पर देखो, डायरी आप अपने लिए लिख रहे हो, आपको पढ़ना है, आपकी याद है, तो आप अपनी लैंग्वेज में उसको लिखेंगे, आप पे कोई प्रेशराइज नहीं है, शुद्धि होनी चाहिए, वर्तनी का ध्यान नो। आपका साक्षात्कार एक तरीके से आप अपना ही बारे में अपने आप से आपकी पहचान हो रही है। और एक ऐसा साक्षात्कार और संवाद जिसमें हम सभी तरह की वर्जनाओं से मुक्त हैं, हम सभी इस तरह के बंधनों से मुक्त हैं, यानी जिन बातों को हम दुनिया और किसी व्यक्ति के सामने नहीं कह सकते उन्हें भी डायरी के पन्नों में शब्दबद्ध हम करके अपने आप को सुना सकते हैं। ऐसा करके हम खुद को भी बेहतर तरीके से समझ पाते हैं और दूसरे अपने अंदर अनजाने इकट्ठा होते बाहर से मुक्त होते हैं। यानी जो भी फ्रस्ट्रेशन है वो हमने डायरी में लिख दी और वो ख़त्म ही हो गई। आगे एक तरह से व्यक्तिगत दस्तावेज भी है, डायरी की विशेषता भी हम इसे कह सकते हैं कि जिसमें अपने जीवन के खास क्षणों, किसी समय विशेष के मन के अंदर कौन जाने वाले विचारों, यादगार मुलाकातों और बहस मुबाहिसों को हम दर्ज कर लेते हैं। अपनी कई तरह की स्मृतियों को हम कैमरे की मदद से भी रिकॉर्ड करते हैं, पर खुद अपना पाठ तैयार करना और जो कुछ घटित हुआ है उसकी कहानी कहना एक ऐसा तरीका है जो हमें आने वाले दिनों में उन लम्हों को दोबारा जीने का मौका देता है। आज की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में यह तरीका सचमुच नायाब है। आज के टाइम में कोई डायरी नहीं लिखता, बहुत रेयर लोग होंगे जो अपने सारे इंसिडेंट्स को संभाल कर डायरी के तौर पर लिखते होंगे। यात्राओं के दौरान डायरी लिखना तो बहुत ही उपयोगी साबित होता है और एक लंबे सफ़र का वृतांत यानी कहानी कहना अगर आप सफ़र से लौट कर लिखना चाहें तो शायद पूरे अनुभवों का दो तिहाई हिस्सा बचाकर शब्दों में उतार पाएंगे। ये है ही, आप फॉर एग्जाम्पल उदाहरण ले लेते हैं, आप एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, आप आंसर लर्न करते हो या उसको समझते हो। आपने मान लीजिए फॉर एग्जांपल टेन लाइंस लर्न की, पर पेपर में जाते जाते वो टेन तो रहती ही नहीं, वो आठ हो जाएंगी, नौ हो जाएगी, पर दस की दस तो आप नहीं लिख पाओगे। तो डायरी के साथ भी यही है। लेकिन अगर अपने सफ़र के दरमियान प्रतिदिन अपनी डायरी लिखी है तो अपने तजुर्बे को लगभग मुकम्मल तौर पर दोहरा पाना आपके लिए संभव होगा। यानी जो जो हो रहा है उसी टाइम लिख लिया तो वो सबसे बेस्ट तरीका है। आगे हम पढ़ेंगे जो डायरी के लिए ध्यान रखने योग्य बातें हैं कि जब हम डायरी लिखते हैं और अपने साथ खुद की दोस्ती करना चाहते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला है, डायरी या तो किसी नोटबुक में या पुराने साल की डायरी में लिखी जानी चाहिए। अब ऐसा यहाँ पे क्यों कहा गया है? क्योंकि पुराने साल की डायरी में पहले ही पड़ी हुई तिथियों की जगह अपने हाथ से लिखी तिथि डालिए। यह सुझाव इसलिए दिया जा रहा है कि आप कहीं मौजूदा साल की डायरी में तिथियों के अनुसार बने हुए सीमित स्थान से अपने, जैसे मान लीजिए डेट के अकॉर्डिंग एक एक पेज छोड़ रखा है। अब मान लीजिए आपको एक्स्ट्रा लिखना है तो वो दूसरी डेट में शिफ्ट हो गया, तो आप कोशिश कीजिए आप जो प्रिंटेड डेट्स हैं उसको इग्नोर कीजिए और अपने हैंड रिटन यानी अपने हाथ से डेट्स डालिए। चार पाँच छः पेजेस भी भर रहे हैं तो नेक्स्ट जब आप अपनी डेट वाइज डायरी लिखेंगे तो वो आपके अकॉर्डिंग होगी। आपको ये नहीं कि स्पेस कम है तो उसके हिसाब से आपको डायरी लिखनी है। ऐसा भी हो सकता है कि हम किसी दिन दिन दो तीन पंक्तियां ही लिखना चाहें और किसी दिन हमारी बात पांच पन्नों में पूरी हो। कहा भी गया है कि सभी दिन एक समान नहीं होते। ऐसे में डायरी का किसी निश्चित स्थिति के साथ दिया गया सीमित स्थान हमारे लिए बंधन ना बन जाए। तो ये आप समझ ही गए होंगे कि ऐसा क्यों कहा गया है। दूसरा है ध्यान देने योग्य बातों में लेखन करते हुए आप स्वयं तय करें कि आप क्या सोचते हैं और खुद को क्या कहना चाहते हैं। ये तय करते हुए आपको यथासंभव सभी तरह के बाहरी दबावों से मुक्त होना चाहिए। यानी अपनी दिन भर की घटनाओं, मुलाकातों, ख्यालातों इत्यादि में कौन-कौन से आपको दर्ज करने हैं, आपको क्या लिखना है और क्या नहीं लिखना, और क्या आपकी बातें लिखने लायक है, किन्हें आप किन किन वजहों से भविष्य में भी याद करना चाहेंगे, विचार करने के बाद ही उसे शब्दबद्ध करने की ओर बढ़े। यानी क्या चीज़ आपको लिखनी चाहिए और क्या चीज़ नहीं इतनी इम्पोर्टेंट है। तीसरी है, डायरी बिल्कुल निजी वस्तु है और यह मानकर ही उसे लिखा जाना चाहिए कि वह किसी और के द्वारा पढ़ी नहीं जाएगी। अगर आप किसी और को पढ़वाने की बात सोचकर डायरी लिखते हैं तो उसका आपकी लेखन शैली, विषय वस्तु के चयन, बातों के बेबाकपन पर पूरा असर पड़ेगा। क्योंकि डायरी आपके लिए है तो आपको रिजर्व नहीं रहना, ऐसे शब्दों को यूज़ करना है कि किसी को समझ, आपने पढ़नी है, आपको पता आपने क्या लिखा है, ठीक है। इसलिए मानते हुए डायरी लिखे कि उसका पाठक आपके अलावा और कोई नहीं होगा। ये कतई ज़रूरी नहीं कि डायरी परिष्कृत और मानक शैली में लिखी जाए। जैसे कि मैं कहती रही हूँ बार बार कि परिष्कृत एकदम शुद्ध भाषा का प्रयोग हो और पढ़े लिखे लोगों की भाषा हो। परिष्कार और मानकता का दबाव कथ्य के स्तर पर कई स्तर तरह से समझौतों के लिए आपको बाध्य कर सकता है। हो सकता है कई शब्द ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव होते हैं और आप बहुत डायरी अपनी भाषा में लिखना चाह रहे हैं लेकिन मानक भाषा में आपको उसका एग्जैक्ट वर्ड ना याद आ रहा हो तो उसकी वजह से भी उसका प्रेशर आपकी डायरी पर असर उस पर पड़ेगा और डायरी लेखन में इस समझौता परस्ती के लिए कोई जगह नहीं है। डायरी का डायरीपन इसी में है कि आप जो कुछ कर, दर्ज करना चाहते हैं और जिस तरीके से दर्ज करना चाहते हैं करें। आपको जो इस सिलसिले में जो भाषा का मुलम्मा आपको चढ़ाना है उसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगला है डायरी नितांत निजी स्तर की घटना और भावनाओं का लेखा जोखा होने के साथ साथ आपके मन के आईने में आपके दौर का अक्स भी है। आप अपने जिन अनुभवों को जहाँ दर्ज करते हैं उनमें आपकी नज़र से देखा परखा गया समकालीन इतिहास किसी न किसी मात्रा में मौजूद है।
और डायरी लिखते हुए अगर ये बात हमारे जहन में रहे तो अपने काम के महत्व को लेकर हम अधिक आश्वस्त हो सकते हैं। तो इस तरीके से जो ये पाठ है ये समाप्त होता है। मैं पहले भी बोल चुकी, अत्यंत सरल पाठ है, इसमें कुछ नहीं है। डायरी शैली के बारे में बताया गया है, डायरी कैसे लिखनी चाहिए, डायरी होती क्या है और डायरी के लिए किन किन बातों को ध्यान रखनी चाहिए, डायरी की विशेषता क्या है। और सबसे फेमस डायरी जो एनी फ्रैंक की डायरी है वो यहाँ पर जिक्र किया गया है। तो आपको पाठ से संबंधित अगर कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट कीजिए और साथ ही साथ हम प्रश्न उत्तरों की भी चर्चा कर लेते हैं, उससे क्या होगा, एक पाठ की रिवीजन यहाँ पर हमारी दोबारा हो जाएगी। तो आइए अब हम प्रश्नोत्तरों की चर्चा करते हैं, जिसमें पहला प्रश्न है, प्रश्न एक है, डायरी लेखन किसे कहते हैं? दिन भर में जिन घटनाओं, गतिविधियों और विचारों से गुजरते हैं उन्हें ही डायरी के पन्नों में लिखना डायरी लेखन कहलाता है। डायरी लेखन का क्या महत्व है? प्रश्न दो, यूं तो बिल्कुल ही निजी महत्व का लेखन है, अपने लिए ही इसे लिखा जाता है, किसी को अपनी डायरी नहीं दिखाई जाती। जब हम डायरी में साहित्य, समय, समाज और देश के बारे में अपने विचारों और घटनाओं को दर्ज करते हैं तब उसका सार्वजनिक महत्व हो जाता है। तीसरा है, संसार में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली डायरी के बारे में आप क्या जानते हैं? तो संसार में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली डायरी एनी फ्रैंक की डायरी है। यह डायरी उन्नीस सौ बयालीस चवालीस में चौदह साल की लड़की एन फ्रैंक द्वारा लिखी गई थी। इसमें हिटलरवादी नाजियों के अत्याचारों के रोंगटे खड़े कर देने वाली घटनाओं का विवरण है। यह डायरी जब प्रकाशित हुई तो वह एक ऐतिहासिक दस्तावेज तो मानी गई, साहित्यिक कृति भी बन गई। प्रश्न चार है, हिंदी साहित्य के किन महत्वपूर्ण रचनाकारों ने डायरी लेखन किया है? तो हिंदी साहित्य के जो महत्वपूर्ण रचनाकार हैं वो हैं मोहन राकेश और रमेश चंद्र शाह आदि। पहले यात्रा वृत्तांतों को भी डायरी के रूप में लिखा जाता था। ऐसे डायरी लेखन में राम वृक्ष बेनीपुरी की पैरों में पंख बांधकर, महापंडित राहुल सांकृत्यायन की रूस में पच्चीस साल, सेठ गोविंद दास की सुंदर दक्षिण पूर्व, डॉक्टर रघुवंश की हरी घाटी पुस्तकें शामिल हैं। और गजानन माधव मुक्तिबोध की एक साहित्य की डायरी में साहित्य के प्रश्नों के महत्वपूर्ण विश्लेषण है। देखिए छात्रों, सारे आंसर जो है बुक के हैं, आपको चैप्टर क्लियर है तो आप बड़ी आसानी से इनके आंसर्स भी दे सकते हैं। चैप्टर कई बार रिवाइज हो जाता है, वीडियो देखते टाइम, Question Answer डिस्कस करते टाइम और एक बार बुक रीडिंग के टाइम और पेपरों के टाइम तो रिवीजन हो ही जाती है। क्या डायरी, प्रश्न पाँच है, क्या डायरी लेखन एक साहित्यिक विधा है? नहीं, डायरी लेखन एक साहित्यिक विधा नहीं है। हाँ, जब किसी साहित्यिक विधा को डायरी के रूप में लिखा जाए तो उसे साहित्य का ही एक रूप कहा जाएगा। असल में डायरी बिल्कुल ही निजी स्तर पर घटित घटनाओं और बौद्धिक भावनाओं, प्रतिक्रियाओं का लेखा जोखा है। इन्हें हम किसी और के लिए नहीं, सिर्फ अपने लिए ही शब्दबद्ध करते हैं और यह खुद अपना ही साक्षात्कार है, अपने आप से बातचीत है, अपना ही दर्पण है। प्रश्न छह है, डायरी लेखन के क्या लाभ हैं? लेखन से लाभ ये हैं कि हम अपने आप को बेहतर तरीके से समझ पाते हैं, हम अपने अंदर जमा होने वाले भावात्मक बोझ से मुक्ति पाते हैं, अपने व्यक्तित्व के महत्वपूर्ण क्षणों को हम भूल ना जाएं इसलिए उन्हें हम दर्ज कर लेते हैं और डायरी लिखना अपने साथ ही बेहतर दोस्ती करना है। प्रश्न सात है, अगर आपको डायरी लिखना हो तो किन बातों का ध्यान देना चाहिए, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। पुराने साल की डायरी लिख में लिखें और तारीख अपने हाथों से डालें। दो, तय करें कि आप क्या सोचते हैं और अपने आपसे क्या कहना चाहते हैं। तीन, आप दिन भर की घटनाओं, मुलाकातों, विचारों, बातचीतों को दर्ज कर सकते हैं। चार, यह मानकर ही लिखें कि डायरी कोई दूसरा नहीं पढ़ेगा, तभी आप डायरी लेखक ईमानदारी से करेंगे, क्योंकि अगर आपको ये पता है कि आपकी डायरी कोई और भी पढ़ेगा तो आप बहुत सी बातों को छिपा लेंगे, लिखेंगे नहीं। और आवश्यक नहीं कि उम्दा और साहित्यिक भाषा में ही लिखा जाए, आप अपने लिए ही लिख रहे हैं तो अपनी ही तरह से लिखिए। तो इस तरीके से छोटा सा पाठ है तो थोड़े से ही प्रश्न उत्तर यहाँ मैंने चर्चा की है। इसके अलावा आपको किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट कीजिए और साथ ही साथ आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसके प्रश्न उत्तरों को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।